गाजीपुर से महा गडवन्धन के उम्मीद्वार अफजाल अंसारी अफजाल अंसारी की पहचान ये है कि ये माफिया डान मुख्तार अंसारी के भाई है और कौमी एकता दल के महातची है माफिया डॉन मुखतार अंसारी के भाई बाहुबली अफजाल अंसारी को उस महागट बंधन से टिकट मिला है जिसमें बराबर के हिस्सदार अखलेश यादव है याद कीजिए उत्तर प्रदेश का विधान सभा चुनाओ जब समाजवादी पार्टी की तरफ से शिवपाल यादव ने समाजवादी पार्टी में इसी कौमी एकता दल का विले कराया था और अखलेश यादव ने इस विले को नकार दिया था तब अखिलेश को कौमी एकता दल में अपराधिक प्रवित्ति के लोग दिखे थे और उन्होंने अपने चाचा शियुपाल के विरुद्ध मोर्चा खोल दिया था अखिलेश ने समाजवादी पार्टी के ततकालीन मुखिया तक की बात नहीं सुनी थी मगर अब सब कुछ ठीक है अब अखिलेश के जुबान पर ताला है और नयतिकता सियासत की भेट चड़ी हुई है अब वही अफजाल अंसारी गाजीपुर में केंद्री मंत्री मनोच तिनहा के खिलाफ चुनावी समर में उतरे हैं अब आप ये समझिए कि अफजाल अंसारी को चुनावी समर में उतारने के माइने के मुक्तार अंसारी और अफजाल अंसारी का पूर्वांचल में अच्छा खासा प्रभाव है मुक्तार अंसारी के नाम पर लोग जम कर वोट करते हैं जेल के भीतर रहते हुए भी मुक्तार अंसारी चुनाव जीतता रहा है अंसारी बंधुओं का मुस्लिम वोट बैंक पर अच्छा खासा प्रभाव है टिकेट मिलने से पहले अफजाल अंसारी ने कहा था कि बीजेपी का यूपी में खाता भी नहीं खुलेगा आज इस्तिती हो गई है कि उत्तर प्रदेश वो राज है जहां असी में 73 सीटे उनके लोगों को मिली थी और आज किसी सीट पर उनकी बोहनी हो जाए यह भी गारेंटी से नहीं कहा जा सकता अफजाल अंसारी भरोसे से भरे हुए हैं देखना दिल्चस्प होगा कि केंद्री मंत्री मनोज तिनहा के सामने अफजाल की बाहुबली छवी क्या गुल खिलाती है